तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे। और दोस्तों आज आपके लिए मैं लेकर आया हूं एक नई video Triber RXL model की, यानी कि सेकंड बेस मॉडल। क्या Features, क्या Price, सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। इंजन इसके अंदर 999 सीसी वाला मिलता है, जो कि पावर जो जनरेट करता है वो इकहत्तर पॉइंट एक B H P power generate करता है बासठ सौ पचास आर पी एम पर। वहीं पर टॉर्क जो जनरेट करता है वो छियानवे एन एम पावर जनरेट करता है पैंतीस सौ आर पी एम पर। तीन सिलेंडर इंजन है, ज़्यादा बड़ा इंजन इस कार के अंदर नहीं आता। और इसके जो लेंथ है वो उनतालीस सौ इक्यानवे एम एम की लेंथ है, विड्थ जो है वो सत्रह सौ उनतालीस एम एम है और हाइट सोलह सौ तैंतालीस एम एम है। और इसमें बूट स्पेस वो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा, सारी बताऊंगा। सात लोगों के बैठने की सीट है। और इंजन वैसे अगर बात करी जाए तो ज़्यादा बड़ा इंजन नहीं है इसमें, लेकिन फिर भी भाई सेवन सीटर में बारह सौ सीसी का इंजन होना बहुत ज़रूरी था। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर लुक काफ़ी अच्छा है, ब्लू का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लगता है और फ्रंट लुक कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। इस कार के अंदर एसेसरी लगी हुई है, तो ये थोड़ी सी टॉप मॉडल में हमें फ्रंट से दिख रही है। यहाँ पर रिनॉल्ट का लोगो है ये इस टाइप से, और यहाँ पर क्रोम ग्रिल जो कि अलग से लगाई गई है। यहाँ पर आपको projector headlamp, halogen headlamp और ये इंडिकेटर आपको देखने को मिलेगा। एलईडी डीआरएल अलग से लगवाने पड़ेंगे। ग्राउंड क्लियरेंस लगभग एक सौ बयासी एम एम का आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये भी सही है भाई। और जो इसका टॉप मॉडल है उसमें Features बढ़ जाते हैं। ये आपका सेकंड बेस मॉडल है, बेस मॉडल में और घट जाते हैं। तो यहाँ पर आपको दो वाइपर भी मिल जाते हैं। टायर प्रोफाइल में देखा जाए तो चौदह इंच के व्हील साइज़ मिल जाता है और यहाँ पर व्हील कैप मिल जाते हैं और ये इंडिकेटर मिल जाता है। ओ आर वी एम पर इंडिकेटर नहीं मिलता। यहाँ पर आपको एंटीना, रूफ रेल कुछ इस टाइप से ब्लैक कलर में ये देखने को मिलेंगे। कीलेस एंट्री के साथ में गेट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से गेट आपको पूरा देखने को मिलेगा। यहाँ पर पावर विंडो के दो ऑप्शन मिल जाते हैं और वैसे पूरे जो ऑप्शन में है वो चार मिलते हैं। मैनुअल तरीके से ही आप रियर व्यू मिरर को सेट करेंगे। यहाँ पर देखा जाए तो कुछ इस टाइप से सीट मिल जाती है। एडजस्टेबल सीट है, हाइट एडजस्टेबल नहीं है। टॉप मॉडल में हाइट एडजस्टेबल सीट भी आती है। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से है। यहाँ पर फ्यूल टैंक ओपन करने का ऑप्शन मिल जाता है, तीन पैंडल मिल जाते हैं। और अंदर बैठ के देखा जाए तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर एसी वेंट, बीच में दो एसी वेंट मिल जाते हैं, एक उधर की साइड में एसी वेंट मिल जाएगा। यहाँ पर स्टेयरिंग पर रिनॉल्ट का लोगो आपको देखने को मिलेगा कुछ इस टाइप से। तो हॉर्न मिल जाता, बाकी और कुछ नहीं मिलता यहाँ पर। यहाँ से आप पासिंग दे सकते हैं इंडिकेटर और यहाँ से वाइपर को चला सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी प्रोफाइल है। और यहाँ पर देखा जाए तो इसमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में touch meter, electronic multi trip meter, digital clock, digital odometer जैसे फंक्शन देखने को मिलेंगे। और वहीं पर लो फ्यूल वार्निंग लाइट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर ब्लूटूथ वाला म्यूजिक सिस्टम मिलता है। अगर इसमें टच स्क्रीन भी लगवाना है तो वो आप अलग से लगवा सकते हैं, लेकिन कंपनी से बीटी वाला आता है। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ ऐसी है, इसको आप चला सकते हैं जैसा आपको चलाना है।
नीचे की साइड में अगर देखा जाए तो इलेक्ट्रॉनिक स्टेबल कंट्रोल, यहाँ से लॉक और यहाँ से चारों इंडिकेटर को एक साथ जला लेंगे। और ये सारी प्रोफाइल जो एसी हीटर की है, यहाँ पर टॉप मॉडल में इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन आ जाता है, लेकिन इसमें नहीं आता। बारह वोल्ट का आउटलेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, भाई काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर एडजस्टेबल स्टीयरिंग भी देखने को मिलेगा आपको, और यहाँ से की का ऑप्शन मिल जाता है, तो मेरे हिसाब से सही है। गियर लीवर काफ़ी ठीक ठाक है। और यहीं पर आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है, और यहीं पर आपको कप होल्डर और ये कुछ स्पेस मिल जाता है। टॉप मॉडल में यहाँ पर आ जाता है कूलिंग बॉक्स, ये यहाँ पर सीट बेल्ट कनेक्ट करने का ऑप्शन, और यहाँ पर मिरर लाइटों का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलेगा। और ये कुछ इस टाइप से सनवाइज़र यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इस पर सनवाइज़र जो है, इस पर आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलते, हैंडल मिल जाता है कुछ इस टाइप से। तो ये जो सारी प्रोफाइल है, कुछ ऐसी प्रोफाइल आपको देखने को मिलेगी जो काफ़ी मुझे तो बेस्ट लगी, जो कि आपका सेकंड बेस मॉडल है तो उसमें ऐसा ठीक है भाई, जितने भी Features हैं ठीक है। टॉप मॉडल में ज़्यादा Features आते हैं। क्या इसके Price रहेंगे वो चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर हम देखते हैं को ड्राइवर साइड में तो सीट पर और डोर पर तो ये सारी प्रोफाइल सेम मिलती है, इसमें कोई भी अंतर नहीं मिलता। यहाँ पर पावर विंडो का एक ऑप्शन हो जाता बस, बाकी सेम चीज़ यहाँ पर आपको मिलने वाली है। यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर एसी वेंट, एयरबैग और ग्लव बॉक्स कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। इसके टॉप मॉडल में दो ग्लव बॉक्स आ जाते हैं, लेकिन इसमें एक आएगा। सीट प्रोफाइल एडजस्टेबल है, आगे पीछे इसको कर सकते हैं। और यहाँ पर देखेंगे तो एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं है और ये सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाता है। ऊपर की साइड में कुछ इस टाइप से पूरी प्रोफाइल आपको देखने को मिलेगी रूफ की। और यहाँ से गेट को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद गेट पर पावर विंडो का ऑप्शन भी मिलता है, यानी कि चार पावर विंडो इसमें मिलती हैं। जो इससे नीचे वाला मॉडल आता है उसमें सिर्फ दो ही पावर विंडो मिलेंगी, इससे ज़्यादा नहीं मिलती। और यहाँ पर देखते हैं तो वही सेम चीज़ यहाँ पर मिलने वाली है गेट पर। अंदर की प्रोफाइल ऐसी कुछ आपको देखने को मिलेगी, मेरे हिसाब से काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पर प्रोफाइल देखने को मिल जाती है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं यहाँ पर, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। अंदर बैठने के बाद कुछ ये प्रोफाइल ऐसी आएगी, लेग रूम कुछ इस टाइप से इतना आ जाएगा आपको, आप खुद ही देख लो। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी ठीक है। और यहाँ पर देखा जाए तो हैंडल मिल जाते हैं। हैंडल वैसे ड्राइवर सीट को छोड़कर बाकी सभी सीटों पर मिलते हैं पकड़ कर बैठने के लिए। और पीछे की प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी, मेरे हिसाब से ये भी बेस्ट है। यहाँ पर एक सीट निकाल रखी है, अलग रख रखी है, तो रिमूवेबल सीटें इसकी पीछे आपको मिलेंगी। यहाँ पर हैंडल मिल जाते हैं। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से। यहाँ पर देखा जाए तो सेफ्टी के नाम पर क्या चीज़ मिलती है वो चीज़ भी मैं आपको बता देता हूँ। ABS system, central lock, power door lock, child safety lock, दो एयरबैग और इसमें traction control, adjustable seat, tyre pressure monitor, crush sensor, engine check, warning, EBD, electronic stable control और इसमें आपको speed sensing auto door lock और ऑटो डोर अनलॉक का भी ऑप्शन मिल जाता है। Features मिलते हैं ये आपको सेफ्टी के नाम पर। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी ठीक ठाक प्रोफाइल मिल जाती है। यहाँ पर देखा जाए तो पीछे वाले जो ये व्हील हैं इनमें आपको ड्रम ब्रेक मिलते हैं, फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलते हैं। ये ईगल लाइटें हैं, क्रोम अलग से लगी हुई है यहाँ पर। यहाँ पर रिनॉल्ट का लोगो Triber लिखा हुआ है और लोगो काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर वाइपर और डिफॉगर का ऑप्शन नहीं है, टॉप में आ जाता है। तो ये सारी प्रोफाइल है। टॉप में बैक कैमरा भी आ जाता है, टच स्क्रीन सिस्टम आ जाता है। तो ये सारी प्रोफाइल है। और यहाँ पर आपको रियर पार्किंग सेंसर मिल जाता है। और यहाँ से बूट स्पेस ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से आपको पूरा बूट स्पेस देखने को मिलेगा, लगभग चौरासी लीटर का। लेकिन पीछे से प्रोफाइल ऐसी है। इस सीट को four four seater, five seater, six और सेवन सीटर में कन्वर्ट आप कर सकते हैं अपनी आवश्यकता के अनुसार। सीएनजी अलग से लगवा सकते हैं ये सीटें थोड़ी सी आगे करने के बाद। तो ये जो सारी प्रोफाइल है ये काफ़ी बेस्ट है। और यहाँ पर सभी सीटों पर सीट बेल्ट मिलती है। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी बेस्ट प्रोफाइल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इस तरीके की जो कारें हैं जो सेवन सीटर में आती हैं, वो अधिकांश कारें आप देखा होगा तो वो चलती हैं किराए पर। तो ये किराए के लिए काफ़ी अच्छी कार है। जिन जो लोग किराए पर कार चलाते हैं, इनकम अच्छी करते हैं, तो उनके लिए बेस्ट है। चालीस लीटर का फ्यूल टैंक भी इसमें मिलता है और ये सारी प्रोफाइल ऐसी ही आपको देखने को मिलेगी। मेरे हिसाब से काफ़ी सही है। Price इसके काफ़ी डाउन है अदर कारों को देखते हुए। जैसे आप अर्टिगा ले लो तो उसके Price बहुत ज़्यादा हैं, एक्सएल सिक्स ले लो उसके Price और भी ज़्यादा हैं। तो ये सारी चीज़ें, लेकिन इसके Price बहुत ही नॉर्मल हैं और लुक काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलता है। अब सबसे मेन चीज़ Price की बात कर लेते हैं। एक्स शोरूम कीमत सात लाख पाँच हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी। वहीं पर इसकी ऑन रोड कीमत सात लाख सतासी हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी। अगर आप एसेसरी लेते हैं साथ में तो कीमत और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये सारी बात मैंने आपको बताई। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।